हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope you are doing well. I am Sandeep, welcome to CSC circle. तो हम लोग डिस्कस कर रहे थे यूपीएससी 2020 टेस्ट सीरीज, ठीक है। और ये Vision IAS की टेस्ट सीरीज नंबर फाइव का सेकंड पार्ट है, ठीक है। इससे पहले हम लोगों ने वन से फोर तक सॉल्व कर लिए हैं और इसके साथ साथ विजन के जो फुल जीएस के टेस्ट हैं ट्वेंटी फोर से थर्टी एट तक, वो भी सारे सॉल्व कर लिए हैं। तो उनकी मैंने प्लेलिस्ट बना दी है, अगर आप लोगों ने नहीं देखे तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और उसकी प्लेलिस्ट में जाएँ, आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे, ठीक है। और अगर वीडियो मतलब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लें, तो जो भी मैं वीडियो डालूँ आपको ईजिली मिल जाएगा, ठीक है। और इसकी पीडीएफ के लिए आप लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, नीचे मैंने लिंक उसका दे दिया है, तो वहाँ से आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा, ठीक है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन पे। तो इसमें कहा गया है कि महाजनपद काल के दौरान गणों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कुलीन तांत्रिक महाजनपदों को गण के रूप में वर्णित किया जाता था, ठीक है। सेकेंड है कि महावीर और बुद्ध गण से संबंधित थे। और थर्ड है कि सर्वाधिक शक्तिशाली महाजनपद मगध का एक कुलीन तंत्र था। तो देखो थर्ड वाला स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि ये आपको देखने को मिलेगा जो छः से और चार की जो ईसा पूर्व शताब्दी है, ठीक है, छः से चार शताब्दी ईसा पूर्व आपको देखने को मिलेगा। ये शक्तिशाली जनपद तो बना था महा जो मगध था, लेकिन ये कुलीन तंत्र नहीं हुआ करता था। तो ये स्टेटमेंट हमारा गलत हो गया। और सेकेंड तो हमारा सही है, क्योंकि जो महावीर और बुद्ध थे ये गढ़ से संबंधित थे, क्योंकि इसमें जो गढ़ और संघ का जो है मतलब इसमें ज़्यादा वर्चस्व था और इन्हीं के द्वारा कोई भी मतलब नियम या निर्णय लिया जाता था किसी चीज़ पे, तो इन्हीं के द्वारा लिया जाता था सर्वसम्मत से, ठीक है। तो ये भी स्टेटमेंट सही है हमारा। और फर्स्ट वाला <coughs> सॉरी फर्स्ट वाला भी स्टेटमेंट सही है हमारा, क्योंकि जो कुलीन तांत्रिक महाजनपदों को गढ़ के रूप में वर्गीकृत किया जाता था, ठीक है। तो हमारा ए वाला ऑप्शन सही हो गया, एक और दो स्टेटमेंट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है फिफ्टी टू, इसमें कहा गया है कि मानव दुखों की निवृत्ति का वर्णन करने वाला अष्टांगिक मार्ग निम्नलिखित में से किससे संबंधित है। तो फर्स्ट है कि ए ऑप्शन जैन धर्म, सेकंड है वैष्णव, बी और सी है कि शैववाद और डी है कि बौद्ध धर्म। तो इसका डी ऑप्शन सही है। बौद्ध धर्म ने जो है आठ अष्टांग अष्टांगिक मार्गों की स्थापना की थी, ठीक है। जैसे सम्यक दृष्टि थी उसमें एक, और सेकंड था आपको जो है सम्यक संकल्प था, और सम्यक वाणी थी, सम्यक कर्म था, सम्यक आजीव आजीव था, और सम्यक व्यायाम करने की उसमें बात की गई थी, सम्यक स्मृति की बात की गई थी, और सम्यक समाधि भी लेने की इसमें बात की गई थी, ठीक है। तो ये बौद्ध धर्म के अष्टांगिक मार्ग हुआ करते थे। तो ये डी ऑप्शन सही हो गया। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री। तो इसमें कहा गया कि पाल साम्राज्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि इसकी स्थापना गोपाल ने की थी, ठीक है। और ये सेकंड है कि नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना पाल शासकों द्वारा की गई थी। और थर्ड है कि पाल साम्राज्य के दौरान व्यापार अनन्य रूप से भारतीय उपमहाद्वीप के भीतर होता था। तो ये गलत है क्योंकि ये भारतीय महाद्वीप के बाहर भी देखने को मिलता था, जिसे ये दक्षिण पूर्व एशिया वाला क्षेत्र था, इनसे मतलब व्यापारिक संबंध इनके बहुत ही घनिष्ठ थे जो पाल वंश था, ठीक है। तो ये गलत स्टेटमेंट है। और सेकेंड भी आपको गलत स्टेटमेंट देखने को मिलेगी क्योंकि जो ये नालंदा विश्वविद्यालय था, ठीक है, तो इसकी स्थापना तो आपको देखने को मिलेगी ये पाल वंश को वंशों के द्वारा नहीं की गई थी। ये जो आपको कुमार गुप्त थे, जो गुप्त शासक थे, इनके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। लेकिन ये जो विक्रमशिला विश्वविद्यालय है, इसकी स्थापना जो है, जो धर्मपाल जो इसका पाल वंश का शासक था, ठीक है, तो इसके द्वारा की गई थी। और इसके साथ साथ जो ये नालंदा विश्वविद्यालय था, इसका पुनरुद्धार किया गया था, मतलब नवा रिनोवेशन किया गया था नालंदा विश्वविद्यालय का धर्मपाल द्वारा, ठीक है। और फर्स्ट वाला स्टेटमेंट सही है क्योंकि गोपाल ने मतलब पाल वंश की स्थापना की थी, तो ए वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट में कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन बौद्ध ग्रंथ है। तो फर्स्ट है कि उत्तराध्ययन सूत्र, दीपा दीपवंश, ठीक है, और थेरी गाथा और अशोकावादन और वेशांतर जातक। तो इसमें देखो जो वेशांतर वादक है, जातक है, वेशांतर जातक, ये भी जो है बौद्ध ग्रंथ है। अशोकावादन ये भी आपको देखने को मिलेगा, लेकिन और इसके साथ साथ थेरी गाथा है और दीपवंश है, ठीक है। लेकिन जो ये उत्तरा अध्ययन की उत्तराध्ययन सूत्र की बात करें तो ये आपको बौद्ध ग्रंथ नहीं देखने को मिलेगा। ये आपको देखने को मिलेगा जो ये मतलब जो श्वेतांबर होते थे, शैव वंश के श्वेतांबर जो शाखा थी, एक श्वेतांबर हुआ करते थे, एक दिगंबर हुआ करते थे, ठीक है। तो जो ये श्वेतांबर शाखा थी, इसी के द्वारा ये इनका मतलब एक ये सूत्र था, ठीक है, धर्म सूत्र था, जिसमें जो है चार धर्म सूत्र मतलब जो इनके श्वेतांबर जैनियों के चार सिद्धांत थे, ठीक है, चार सिद्धांत थे, उसमें से मूल रूप से चार सिद्धांतों में से एक था उत्तराध्ययन सूत्र, ठीक है। तो ये वाला गलत है, फर्स्ट वाला, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ हमारा सही हो जाता है, तो ए ऑप्शन सही है, ठीक है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है वर्ण व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि वर्ण व्यवस्था को धर्म सूत्रों और धर्मशास्त्रों में संहिताबद्ध किया गया था। सेकेंड है कि इसकी किसी व्यक्ति का वर्ण धन सम किसी व्यक्ति का वर्ण धन संपत्ति का अधिकारी होने की योग्यता एकमात्र मापदंड था। और थर्ड है कि अप्रस्यत अस्पृश्यों अस्पृश्यों की भी चार वर्णों में सम्मिलित किया गया था। तो एक गलत है, अस्पृश्यों को चार वर्णों में इसे वर्णित नहीं किया गया था इनको, ठीक है, इनको वर्ण व्यवस्था से बाहर रखा गया था क्योंकि इनको जो है सबसे निम्न स्तर के लोगों को डिनोट करते थे ये लोग, ठीक है, इनको मतलब अच्छा नहीं माना जाता था ब्राह्मणों द्वारा इन ये वर्ण व्यवस्था जो बनाई गई थी, तो इसके बाहर इन्हें रखा गया था। और सेकेंड भी स्टेटमेंट गलत है क्योंकि इसमें धन संपत्ति का एकमात्र अधिकारी होने की योग्यता थी, तो ये भी गलत है क्योंकि इसमें जो है गुणों के आधार पर ये मतलब वर्ण व्यवस्था आधारित थी, तो ये वाला स्टेटमेंट गलत है। और ये फर्स्ट वाला स्टेटमेंट सही है क्योंकि वर्ण व्यवस्था को धर्म सूत्रों और धर्म शास्त्रों में संहिताबद्ध किया गया था और इसे इसे चार वर्णों में विभाजित किया गया था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ठीक है। तो हमारा स्टेटमेंट सही हो जाता है, एक तो बी ऑप्शन सही हो जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 56, इसमें निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि भित्ति चित्रकला दी हुई है और क्षेत्र दिए हुई है कि कहाँ से कौन सी चित्रकला संबंधित है। तो फर्स्ट है हमारा पेठोरो है कर्नाटक में, ठीक है। मिथिला चित्रकला है ये बिहार में है, वारली है महाराष्ट्र में। तो देखो ये वारली तो महाराष्ट्र में है, थर्ड वाला स्टेटमेंट सही होता है क्योंकि इसमें किया क्या जाता है, वारली जो चित्रकला होती है, ठीक है। तो जो वारली चित्रकला होती है इसमें ये आपको देखने को मिलता है जो जैसे हमारे रोज़मर्रा के काम होते हैं, जैसे पौधों की रोपाई करते हुए चित्र बनाना और जो मतलब धान की ढुलाई करते हुए चित्र बनाना, नृत्य या बाजार का कोई दृश्य बनाना, तो ऐसे चित्रकला इसमें बनाई जाती थी। और ये जो सेकेंड स्टेटमेंट ये भी हमारा सही है क्योंकि जो मिथिला थी ये बिहार की चित्रकला थी, इसी इसी को ही मधुबनी चित्रकला भी के नाम से जानते हैं और इसमें देवी देवताओं के चित्र बनाए जाते थे, ठीक है। और पेठोरो की बात करें तो ये कर्नाटक की नहीं है, ये गलत स्टेटमेंट है। इसमें आपको जो हमारा एमपी है, गुजरात है और राजस्थान वाला क्षेत्र है, वहाँ पर ये प्रचलित थी और इसमें भी दैनिक जो गतिविधियाँ होती थी उसी के आधार पर चित्र बनाए जाते थे, ठीक है। जो जीवन की दैनिक गतिविधियाँ होती हैं थी और प्रकृति के से संबंधित जो चीज़ें होती थी उनके चित्र बनाए जाते थे। तो हमारा सेकेंड और थर्ड स्टेटमेंट सही हो जाता है, डी ऑप्शन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है हमारा निम्नलिखित युग्मों पर विचार करना है। तो साहित्यिक रचना दी गई है और विद्वान दिए हुए हैं। तो फर्स्ट है कि हुमायूं नामा मोहम्मद काजिन और आलमगीर नामा तो गुलबदन बेगम और बादशाह नामा तो अब्दुल हमीद लाहौरी। तो देखो हुमायूं नामा की स्थापना की बात करें तो ये गुलबदन बेगम ने इसकी की थी, ठीक है। और ये आलमगीर नामा तो मोहम्मद काजिन ने की थी, ठीक है। तो ये दोनों स्टेटमेंट हमारे गलत हो जाते हैं, लेकिन थर्ड वाला स्टेटमेंट हमारा सही है, जो अब्दुल हमीद लाहौरी है इन्होंने बादशाह नामा की स्थापना मतलब रचना की थी, ठीक है। तो हमारा सी ऑप्शन सही हो जाता है इसका। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है हमारा दिल्ली सल्तनत के अधीन प्रशासनिक जो व्यवस्था हुआ करती थी, ठीक है, उसके संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दिल्ली सल्तनत की जो होती थी, ठीक है, प्रशासनिक व्यवस्था। तो फर्स्ट है कि दिल्ली सल्तनत में मुगल सेना का प्रमुख जो दिल्ली सल्तनत में सुल्तान होता था वो मुगल जो मतलब सेना का प्रमुख होता था, ठीक है। सेकेंड है कि मोहम्मद बिन तुगलक ने दीवान ए कोही नामक एक कृषि विभाग की स्थापना की थी। और थर्ड है कि औद्योगिक विभाग की देखभाल के लिए दीवान ए रिसालत की स्थापना की गई थी। तो ये गलत स्टेटमेंट है। दीवान ए रिसालत की अगर हम बात करें तो ये एक धार्मिक मामलों का विभाग हुआ करता था, ठीक है, ना कि औद्योगिक विभाग, ठीक है। और सेकेंड वाला स्टेटमेंट सही है क्योंकि मोहम्मद बिन तुगलक ने जो है दीवान एक कोही नाम के एक कृषि विभाग की स्थापना की थी इसमें, ताकि जो है कृषि को और मतलब इम्प्रूव किया जाए, उसको मतलब और जो है फर्टाइल बनाया जाए सॉइल ऑयल को, ठीक है, ताकि प्रोडक्शन बढ़े। और ये दिल्ली सल्तनत का जो सुल्तान होता था ये मतलब सेना का प्रमुख तो होता था, इसके साथ साथ जो है इसके साथ साथ एक और पद बनाया गया था इसके नीचे, तो उसका बलबन ने उस पद की जो स्थापना की थी जिसका नाम था दीवान ए आरिज, ठीक है। तो उसके अंतर्गत सैन्य अधिकारी रखे जाते थे, तो सेना का प्रमुख सुल्तान ही होता था। तो दोनों स्टेटमेंट सही हैं, एक और दो, थर्ड गलत है हमारा, तो ए ऑप्शन सही हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 59 इसमें कहा गया है कि शाहजहां के शासनकाल में घटित घटनाओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, ये बताना है। तो फर्स्ट है कि मुगल साम्राज्य की राजधानी को आगरा से दिल्ली स्थानांतरित कर दिया था, ठीक है। बी है कि मनसबदारी व्यवस्था में मासिक पैमाना प्रचलित किया था। और थर्ड है कि विदेशी यात्री वार्नियर ने मुगल दरबार का भ्रमण किया था। और डी ऑप्शन है कि जाटों और सतनामियों ने विद्रोह का झंडा उठाया था, मतलब इन्हीं के शासनकाल में विद्रोह कर दिया था। तो ये गलत है डी वाला, क्योंकि ये औरंगजेब के समय ये घटना हुई थी जो सतनामियों ने विद्रोह किया था, ठीक है, जाटों और सतनामियों ने। तो डी ऑप्शन सही हो जाता है, ठीक है। और ये हमारे सारे जो शाहजहाँ के बारे में सही कहे गए हैं कि वार्नियर जो है मुगल दरबार में में आया हुआ था इसी के काल में, और मनसबदारी व्यवस्था का मासिक पैमाना इन्होंने प्रस्तुत किया था और राजधानी को दिल्ली स्थानांतरित किया था, ठीक है। तो हमारा डी ऑप्शन सही हो जाता है इसका। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित गद्यांश में विचार करना है कि कौन सा मतलब क्या किसके बारे में कहा जा रहा है। तो फर्स्ट है कि राष्ट्रकूट शासक जो राष्ट्रकूट शासक थे जिसने युद्ध की तुलना में धर्म और साहित्य का अनुगमन को प्राथमिकता दी थी, वह स्वयं लेखक था और उसे काव्य की पहली कन्नड़ पुस्तक लिखने का श्रेय दिया जाता है, ठीक है। वह महान निर्माता था और कहा जाता है कि उसने राजधानी नगर मान्यखेट का निर्माण करवाया था, ठीक है। तो किसके बारे में, किस राजवंश के बारे में, मतलब राजा के बारे में बताया गया है। तो देखो फर्स्ट ए ऑप्शन है कि हमारा कृष्ण तृतीय है, बी है कि गोविंद द्वितीय है, और सी है कि अमोघ वर्ष नृपतुंग है, और डी है कि दंतिदुर्ग है। तो देखो ये सी ऑप्शन हमारा सही है, जो अमोघ वर्ष नृपतुंग है, ठीक है, इसी के बारे में कहा गया है। इसने ही कन्नड़ की प्रथम पुस्तक लिखी थी, ठीक है, और इसने अपनी राजधानी को मान्यखेट जो है का निर्माण करवाया था। तो हमारा सी ऑप्शन सही हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है हमारा भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन नृत्य और नाट्य की मुद्रा चौक का सर्वश्रेष्ठ वर्णन करता है। तो ए ऑप्शन है कि उड़ीसा नृत्य में वह काल्पनिक वह तक, मतलब उड़ीसा नृत्य में वह तकनीकी जिस पर जिसमें पैर मुड़ा होता है और शरीर कमर और गर्दन पर थोड़ा सा किंतु परस्पर विपरीत दिशा में झुका होता है, ठीक है। बी है कि कथकली नृत्य का अभिनय पहलू जिसमें किसी महाकाव्य के या ऐतिहासिक पात्रों को प्रतीक के रूप में प्रस्तुत किया करने के लिए चेहरे के भाव और हाथ मुद्राओं और श्रृंगार का समायोजन होता है, ठीक है। और सी ऑप्शन है कि उड़ीसी नृत्य वह मुद्रा है जो शरीर के भारों को समान रूप से संतुलित करते हुए वर्गाकार स्थिति को चित्रित करने वाली पुरुषोचित भंगिमा का प्रतिनिधित्व करती है, ठीक है। और डी है हमारा कि कच्चीपुड़ी नृत्य का मूक मूक अभिनय पहलू जिसमें प्रेम या कामुकता की भावों को व्यक्त करने के लिए हाथ की कुछ मुद्राओं पर बल दिया जाता था। तो किसके बारे में ये जो भारतीय के इतिहास के बारे में जो नृत्य नाट्य की मुद्रा चौक है किसके बारे में सर्वश्रेष्ठ वर्णन करता है। तो देखो इसका स्टेटमेंट हमारा सी वाला सही है, क्योंकि उड़ी जो हमारा उड़ीसा नृत्य में वह मुद्रा जो शरीर के भार को समान रूप से संतुलित करते हुए वर्गाकार स्थिति को चित्रित करने वाली पुरुषोचित जो भंगिमा का प्रतिनिधित्व करती है, ठीक है, यही इसका जो है चौक का वर्णन करता है सर्वश्रेष्ठ। तो हमारा सी ऑप्शन सही हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 62 इसमें कहा गया कि भारतीय संगीत परंपरा के संदर्भ में जाम्बिस्वरम शब्द है। तो फर्स्ट है कि ए ऑप्शन कर्नाटक संगीत की एक शैली है जिसमें साहित्य या गीत नहीं होता है, ठीक है। बी है कि उत्तरी भारत में विकसित हिंदुस्तानी संगीत की एक प्रमुख शैली है। और सी है कि राजस्थान के लोकगीत की एक परंपरा पारंपरिक शैली है। और डी है एकमात्र संगीत शैली जो हिंदुस्तानी और कर्नाटक संगीत परंपराओं दोनों में उभयनिष्ठ है। तो किसके बारे में ये जो जाति स्वरम के बारे में जो बताया गया कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो इसका ए स्टेटमेंट हमारा ए वाला ऑप्शन सही है, क्योंकि जो कर्नाटक संगीत की एक शैली है जिसमें कोई साहित्य या गीत नहीं होता है, मतलब इसमें ना तो कोई साहित्य का देखने को मिलता है कोई, और ना ही गीत, यानी मतलब उसमें जो जो गाया जाता है, ठीक है, जाति स्वरम, उसमें कोई स्वर नहीं देखने को मिलता है, स्वर स्वरूप, ठीक है, इसीलिए इसको गीत नहीं माना गया है। तो हमारा ए ऑप्शन सही हो जाता है। नेक्स्ट है 63, इसमें कहा गया कि मनसबदारी व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि मजबूत सेना रखने के लिए यह व्यवस्था अकबर द्वारा आरंभ की गई थी। सेकेंड है कि सैनिकों को वेतन का भुगतान उन्हें जागीर सौंपकर किया जाता था, न कि नगद में। और थर्ड है कि मनसबदार राज्य के मनसबदार जो होते थे वो मनसबदार राज्य के बे पर घोड़े, हाथी और ऊँट और गाड़ियाँ रखते थे। तो ये हमारा जो थर्ड वाला स्टेटमेंट ये गलत है, क्योंकि ये जो राज्य के बारे में बे के बारे में बात करता है गलत है। ये स्वयं के बे पे अपने स्वयं के मतलब खर्च पे ये लोग रखते थे, घोड़ा, हाथी और ऊँट गाड़ियाँ रखते थे, ताकि जो परिवहन का जो है साधन इसको बनाया जाता था सेना का, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाता है। सेकेंड वाला भी हमारा गलत स्टेटमेंट है, क्योंकि इसमें जो है सैनिकों को वेतन के भुगतान में जागीरें और नगद दोनों रूपों में दिया जाता था, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो जाता है, दोनों रूप मतलब प्रयोग किए जाते थे, ठीक है। और ये अकबर द्वारा प्रारंभ की गई थी, तो ये फर्स्ट वाला स्टेटमेंट हमारा सही हो जाता है, ठीक है। तो ये ए ऑप्शन हमारा सही हो जाता था। और ये मनसबदार क्या था, मतलब एक रैंक इसमें प्रदान की जाती थी, ना कि कोई पद था, ये ये एक रैंक हुआ करती थी, ठीक है, जो सेना में लोग होते थे। नेक्स्ट है कि बौद्ध संघों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट ए है हमारा स्टेटमेंट की संघ में प्रवेश की अनुमति केवल पुरुषों को थी, ठीक है। सेकेंड है कि सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि से निरपेक्ष सभी सदस्यों को समान माना जाता था, ठीक है। और थर्ड है कि वाद विवाद योग्य विषयों पर निर्णय वरिष्ठ जनों की एक सभा द्वारा लिए जाते थे। तो हमारा ये स्टेटमेंट जो कहा गया है थर्ड वाला, इसमें तो ये वाला हमारा जो स्टेटमेंट है गलत है, क्योंकि वाद विवाद के विषयों पर जो निर्णय था ये वरिष्ठ जनों के द्वारा नहीं लिया जाता था, ये एक गण और संघ जो होते थे उसके द्वारा ये निर्णय लिए जाते थे और निर्णय जो है सर्वसम्मति से लिए जाते थे। अगर सर्वसम्मति नहीं होती थी तो उस जो है आ, मामले पे जो है मतदान किया जाता था, तो वो मतलब आ, मतदान के आधार पर निर्णय लिए जाते थे, ठीक है। और ये जो सेकेंड स्टेटमेंट हमारा सही है, क्योंकि आर्थिक पृष्ठभूमि से निरपेक्ष सभी लोगों को समान माना जाता था, उसमें सबको जो है भिक्षुणी के आधार पर रखा जाता था, ठीक है। तो उसमें अगर कोई राजा भी पहले हुआ करता था लेकिन जो बौद्ध बनता था, मतलब जो भिक्षुणी बौद्ध बनता था, तो उसे समान माना जाता था, ना कि राजा की तरह ट्रीट किया जाता था, ठीक है। और ये फर्स्ट वाला स्टेटमेंट भी गलत है, इसमें स्त्री और पुरुषों को दोनों को जो है प्रवेश के लिए इसमें दिया गया था, क्योंकि पहले क्या हुआ करता था कि पहले केवल पुरुषों को ही इसमें था, लेकिन उसके बाद जो है स्त्रियों को भी अलाउ कर दिया गया था। तो हमारा सेकेंड स्टेटमेंट सही हो जाता है, बी ऑप्शन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, इसमें कहा गया कि निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। तो रंगमंच शैली दी हुई है और उनके राज्य दिए हुए हैं कि कहाँ पे कौन सी रंगमंच शैली है। तो तमाशा रंगमंच जो शैली है महाराष्ट्र में, तेरुकुत्तु तो ये केरल में, और भावना गुजरात में। तो इसमें बताना है कि कौन से सुमेलित हैं। तो देखो ये जो तेरुकुत्तु आपको देखने को मिलती है ये केरल में नहीं, ये तमिलनाडु में देखने को मिलती है, और भावना जो है ये ये भी गुजरात में नहीं है, ये आपको असम में देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये दोनों स्टेटमेंट गलत हैं, लेकिन फर्स्ट वाला जो तमाशा रंगमंच शैली है ये महाराष्ट्र में देखने को मिलती है, तो हमारा ए ऑप्शन सही हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट काम में कहा गया है इसे कर्नाटक में जैन धर्म के प्रसार का श्रेय दिया जाता है और इसने सभी पारंपरिक सुखों और अपने सिंहासन को त्याग दिया और जैन धर्म की परंपरा के अनुसार भिक्षु बन गया। इसने श्रवण बेलगोला में बसने से पहले भारत के सुदूर दक्षिण की यात्रा की और जीवन के अंतिम वर्ष जैन तपस्वी के रूप में व्यतीत किए, ठीक है। तो किसके बारे में ये सर्वश्रेष्ठ वर्णन करता है? तो ए है समुद्रगुप्त, बी है अशोक, और जो है सी है तुम्हारा देखने को मिलेगा बिंदुसार, और डी है चंद्रगुप्त मौर्य। तो इसमें जो जिसके बारे में कहा गया है तो ये जो है सब जो पूरा स्टेटमेंट आपको देखने को मिलेगा ये चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में कहा गया है, तो हमारा डी ऑप्शन सही हो जाता है, ठीक है। क्योंकि जो इनके जो आपको इनके जो गुरु थे, ठीक है, भद्रबाहु, इन्हीं से इन्होंने शिक्षा प्राप्त की थी और अपना राज्य त्याग दिया था। उसके बाद जो है श्रवण बेलगोला में इन्होंने समाधि भी ले ली थी, ठीक है। तो ये हमारा डी स्टेटमेंट सही हो जाता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन स्मारक माडू वास्तुकला के उदाहरण है? तो हिंडोला फर्स्ट स्टेटमेंट, सेकेंड है कि गोल गुम्बद, और थर्ड है जहाज महल। तो देखो इसमें हिंडोला और जो जहाज महल है ये दोनों के दोनों आपको माडू जो वास्तुकला है उसमें देखने को मिलेंगे। ये इंदौर के निकट स्थित हैं दोनों, ठीक है। लेकिन जो ये गुम्बद है ये बीजापुर में गोल गुम्बद आपको देखने को मिलेगी, जिसकी स्थापना आदिल शाह ने करवाई थी, ठीक है। तो ये वाला हमारा गलत है और फर्स्ट एंड सेकेंड हमारे सही हो जाते हैं, तो हमारा जो नहीं फर्स्ट और थर्ड सही हो जाते हैं, तो हमारा बी ऑप्शन सही हो गया, ठीक है। तो हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है हमारा सिक्सटी एट, इसमें कहा गया है कि भारत के संदर्भ में मलेच्छा शब्द को संदर्भित करता है। तो मलेच्छा के बारे में बताना है, तो ए ऑप्शन है व्यापारियों को, मछुआरों को, बी ऑप्शन सी है बर्बर या बाहरी लोगों को, और सी है स्वर्णकारों को। तो इसका सी ऑप्शन सही है। जो ये बर्बर और बाहरी लोग थे, मतलब जो शक हुआ करते थे, ठीक है, शकों के बारे में ये कहा गया है। तो उन्हें ये ब्राह्मण जो जो इंडियन ब्राह्मण हुआ करते थे, ये लोग क्या करते थे, इन इन्हीं लोगों को बर्बर और बाहरी लोगों को जो है मलेच्छ कहा करते थे, ठीक है। तो हमारा सी ऑप्शन सही हो जाता है। नेक्स्ट चलते हैं कि निम्नलिखित में से क्या ऋग्वैदिक युग के दौरान प्रचलित था।
प्रचलित था, मतलब क्या क्या प्रचलित था इसके बारे में। तो फर्स्ट स्टेटमेंट है निजी संपत्ति के रूप में भूमि का स्वामित्व, ठीक है। सेकेंड है कृषि का ज्ञान, और थर्ड है कि धातु कर्म क्रियाओं के संबंध में जानकारी। तो इसमें देखो जो निजी संपत्ति के बारे में जो कोई प्रोविज़न उसमें नहीं बताया गया है ऋग्वैदिक काल में, क्योंकि इसमें जो है निजी जो भूमि का जो स्वामित्व था इनके पास नहीं हुआ करता था, क्योंकि तब ऐसी प्रथा प्रचलित ही नहीं थी। लेकिन हाँ, इतना ज़रूर था कि यदा कदा देखने को मिलता था कि जो हमारे चारागाह हुआ करते थे और जो कृषि के लिए भूमि हुआ करती थी तो उसके भूखंडों पर इनका अधिकार था, लेकिन जो है निजी संपत्ति के रूप में कोई इनका अधिकार नहीं देखने को मिलता था, ठीक है। और सेकेंड स्टेटमेंट सही है क्योंकि कृषि का ज्ञान इन्हें हो चुका था और कृषि क्रियाएं की जाती थी और धातुक्रम सक्रियाओं के संबंध इनको जानकारी प्राप्त थी, ठीक है। तो हमारा दो और तीन हमारा स्टेटमेंट सही हो जाता है, बी ऑप्शन। नेक्स्ट है कि संगम युग के दौरान दक्षिण भारत के राज्यों द्वारा निम्नलिखित में से किन वस्तुओं का निर्यात किया जाता था? तो काली मिर्च का, हाथी दांत का, रेशम का, मोती का। तो चारों ये स्टेटमेंट हमारे सही हैं क्योंकि जो संगम कालीन था, ठीक है, उसमें काली मिर्च का, हाथी दांत का, रेशम और मोती, इन सब का जो है पश्चिमी देश जो हुआ करते थे, जो यूरोपीय हुआ करते थे, यूरोपीय देश, वहाँ पे इनकी बहुत ज़्यादा डिमांड हुआ करती थी, ठीक है। तो ये मतलब वहाँ से व्यापार करते थे। तो हमारा जो है चारों का चारों स्टेटमेंट सही है, डी वाला ऑप्शन सही हो जाता है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 71। इसमें कहा गया है कि बाबर की विजय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है ये बताना है। तो फर्स्ट है कि काबुल और कंधार पर नियंत्रण ने भारत के विदेशी व्यापार को बढ़ावा दिया था, ठीक है। और जो तुम्हारा सेकेंड स्टेटमेंट है कि फारसी भारतीय फारसी और भारतीय विषयों के समामेलन से सांस्कृतिक विकास को प्रोत्साहन मिला था। और थर्ड है कि भारत में पहली बार बारूद का प्रयोग किया गया था। तो ये गलत स्टेटमेंट है। भारत में जो पहली बार इसका उपयोग इससे पहले हो चुका था, जो दिल्ली सल्तनत के जो शासक थे और जो बहमनी राज्य के शासक थे, ठीक है, इन दोनों के बीच जो युद्ध हुआ था चौदह सौ मतलब चौदहवीं शताब्दी में कह सकते हैं, तो उसमें इन्होंने बारूद का पहले भी इस्तेमाल कर चुके थे, ठीक है। तो पहली बार भारत में नहीं हुआ था, तो ये स्टेटमेंट गलत है। और फर्स्ट और सेकंड सही है क्योंकि काबुल और कंधार पर नियंत्रण ने भारत के विदेशी व्यापार को बढ़ावा दिया था, ठीक है। और ये जो है हमारा सेकंड वाला स्टेटमेंट है कि फारसी विषयों के समामेलन से जो है फारसी और भारतीय, तो उससे क्या हुआ था कि यहाँ पे आपको देखने को मिला था सांस्कृतिक विकास को प्रोत्साहन मिला था। तो एक और दो स्टेटमेंट सही हो गया, तो ए वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है सेवेंटी टू, इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से तत्व तत्व मणिपुरी शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है। तो कौन से तत्व मणिपुरी शास्त्रीय जो शास्त्रीय नृत्य है उससे संबंधित है? तो फर्स्ट है कलास्म है, संकीर्तन है, रास है, ठीक है। तो ये कलास्म जो आपको देखने को मिलेगा ये कथक नृत्य जो है उत्तर भारत का यानी उत्तर प्रदेश वाले क्षेत्र का जो है, ठीक है, वहाँ ये देखने को मिलता है, ना कि जो है मणिपुरी जो शास्त्रीय नृत्य का है। लेकिन संकीर्तन और जो रास है, ठीक है, ये आपको देखने को मिलेगा, ये मणिपुरी जो नृत्य होता है, ठीक है, उसी के बारे में बात करता है। तो ये वाला हमारा जो स्टेटमेंट है ये सही हो जाता है। और जो ये संकीर्तन वाला है, ठीक है, संकीर्तन वाली की जो बात करें तो इसमें होता क्या है, तो जो इसमें गायन के साथ साथ नृत्य भी किया जाता है और नृत्य के साथ इसमें पंग और एक होता है खरताल, ठीक है, उसको भी बजाते हैं, पंग और खरताल को बजाते हैं इसमें, ठीक है। और नाच रास जो नृत्य होता है ये गीत गोविंद का जो जो शास्त्रीय नृत्य होता है उसी के बारे में बात करता है। तो हमारा दो और तीन स्टेटमेंट सही हो गया, बी ऑप्शन सही हो जाता है। नेक्स्ट है सेवेंटी थ्री, इसमें कहा गया कि सूफीवाद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर मतलब निम्नलिखित युग्मों पर विचार करना है। तो शब्द दिए गए हैं और उनसे संबंधित अर्थ क्या है उनका ये बताना है। तो वली के बारे में इन्होंने कहा है कि ऐसे सूफी जिन्होंने चमत्कार करने की ईश्वरीय कृपा प्राप्त कर ली हो, ठीक है। और सेकेंड है तसव्वुफ, तो ये है कि सूफियों द्वारा रहस्यमयी संगीत गायन है। और थर्ड है कि विजारत, जियारत, ठीक है, तो जियारत है, विजारत नहीं है, जियारत है, ठीक है। तो इन्होंने सूफी संतों के मकबरों की तीर्थ यात्रा की थी। तो थर्ड वाला स्टेटमेंट तो हमारा सही है क्योंकि जो जियारत है ये सूफी संतों के मकबरों की तीर्थ यात्रा के बारे में बात करता था, ठीक है। लेकिन जो ये तसव्वुर की बात करें तो ये गलत है, ये रहस्यमयी संगीत संगीत गायन की वो नहीं है, ये मतलब तसव्वुफ जो है ये सूफियों की जो नैतिक व्यवस्था होती थी उसी के बारे में बात करता था, तो ये गलत स्टेटमेंट है हमारा। और वली के बारे में जो बात करें तो ये भी आ, ये हमारा स्टेटमेंट सही है क्योंकि ऐसे सूफी जिन्होंने चमत्कार करने की ईश्वरीय कृपा प्राप्त कर ली थी, क्योंकि इसमें कहा गया था इन्होंने सूफियों के द्वारा वली में कि ये हमारे मतलब ईश्वर जो है हमारे मित्र होते हैं, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट एंड थर्ड स्टेटमेंट सही हो गया, तो हमारा सही हो जाता है सी ऑप्शन, ठीक है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 74, इसमें कहा गया कि वज्रयान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि यह प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास भारत में बौद्ध धर्म के एक उप संप्रदाय के रूप में विकसित हुआ है। और सेकेंड है कि यह बौद्ध भिक्षुओं में तांत्रिक विचारों के विकास को प्रतिबिंबित करता है। तो इसमें जो सेकेंड स्टेटमेंट के बारे में जो बात करता है कि यह बौद्ध और जो या बौद्ध शिक्षाओं के तांत्रिक विचारों के विकास को प्रतिबिंबित करता है, तो ये हमारा सेकेंड वाला स्टेटमेंट हमारा सही हो जाता है, ठीक है। लेकिन जो ये फर्स्ट में कहा गया है कि प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास में बौद्ध धर्म के एक उप संप्रदाय के रूप में विकसित हुआ था वज्रयान, तो ये गलत स्टेटमेंट है क्योंकि ये प्रथम शताब्दी के मतलब समय नहीं, लेकिन हाँ ये देखने को मिला था छः से सातवीं जो शताब्दी ईसा पूर्व मतलब ईसा पूर्व था, छः से शताब्दी ईसा पूर्व, ठीक है, वहाँ पर ये देखने को मिला था, ठीक है, वज्रयान संप्रदाय जो बौद्ध बौद्धों से संबंधित था। तो सेकेंड स्टेटमेंट हमारा सही हो जाता है, बी ऑप्शन। नेक्स्ट है कि 75 इसमें खरोष्ठी लिपि के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि भारत में इसकी शुरुआत ईरानी लेखकों के संपर्क के कारण हुई है, ठीक है, मतलब भारत में इसकी शुरुआत ईरानी लेखकों के संपर्क के कारण हुई है, ठीक है। और सेकेंड है कि इसे देवनागरी की भांति बाएं से दाएं लिखा जाता है, तो गलत स्टेटमेंट है, इसे बाएं से दाएं नहीं दाएं से बाएं लिखा जाता है, ठीक है, तो ये गलत हो जाता है। फर्स्ट वाला हमारा स्टेटमेंट सही है क्योंकि ये ईरानी लेखकों के संपर्क के कारण ये हुई है, ये मतलब जो ईरानी शासक आए थे, ठीक है, उत्तर भारत की तरफ, तो यहाँ यहाँ ये बहुत ज़्यादा प्रचलित थी, तो हमारा ए वाला ऑप्शन सही हो जाता है।
नेक्स्ट है कि सेवेंटी सिक्स इसमें कहा गया कि राष्ट्रकूट साम्राज्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि राष्ट्रकूटों का प्रशासन अत्यधिक केंद्रीकृत था, ठीक है। सेकेंड है राष्ट्रकूटों द्वारा एलोरा की गुफाएं गुफाओं में निर्मित कैलाश मंदिर विश्व की विशालतम एकाश्म संरचना है। और थर्ड है कि राष्ट्रकूट सामान्य सामान्यतः शैव धर्म के अतिरिक्त अन्य धार्मिक संप्रदायों के प्रति असहिष्णु थे। तो एक गलत स्टेटमेंट है क्योंकि ये शैव धर्म का तो सबसे ज़्यादा इन्होंने प्रचार प्रसार किया ही है, इसके साथ साथ बौद्ध धर्म और वैष्णव धर्म था, इनका भी इन्होंने संरक्षण इनको दिया है, ठीक है। क्योंकि जो कैलाश की जो आपको देखने को मिलेगी, ये कैलाश का जो मंदिर है, ठीक है, कैलाश के जो गुफा मंदिर है एलोरा वाले, तो इसमें आपको देखने को मिलेगा, इसमें बौद्ध धर्म मतलब बौद्ध से संबंधित और जैन और और ये मतलब वैष्णव से, इन तीनों से मतलब संबंधित आपको देखने को मिलती हैं, ये मतलब देखने को मिलेंगी। ये उसमें जो चित्रकलाएं हैं वो इस इन तीनों टाइप की देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो ये हमारा स्टेटमेंट गलत हो गया। और सेकेंड वाला जो कहा गया है कि इन्होंने जो है मतलब विशालतम राष्ट्रकूटों द्वारा एलोरा की गुफा मंदिर में निर्मित कैलाश मंदिर की विशालतम एकाश्म मूर्ति का मतलब निर्माण किया है, तो ये संरचना है, तो ये भी स्टेटमेंट ये हमारा सही है। और इसे कृष्ण प्रथम ने बनाया था, जो जो राष्ट्रकूट शासक हुआ करते थे, ठीक है। और ये फर्स्ट वाला स्टेटमेंट ये गलत है क्योंकि ये इनकी जो प्रशासन व्यवस्था थी ये केंद्रीकृत नहीं थी, इनकी जो गुप्त शासन की प्रणाली थी, ठीक है, शासन करने की, उसी के आधार पर इनका जो है इन्होंने अपनी शासन प्रणाली को विकसित किया था। तो हमारा सेकेंड स्टेटमेंट सही हो जाता है, फर्स्ट एंड थर्ड गलत है, तो हमारा बी ऑप्शन सही हो जाता है, केवल दो, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन। तो इसमें कहा गया है कि आठ आठ सौ से नौ सौ ईस्वी के बीच की अवधि भारत और पश्चिमी देशों के मध्य व्यापार और वाणिज्य की गहनशीलता और यहाँ तक कि इसमें अवनति की मतलब कमी की कि अवधि निम्नलिखित में से इससे संभावित कौन से कारण हो सकते हैं कि मतलब जो आठवीं और नौवीं शताब्दी के समय जो भारत में ये डिक्लाइन हुआ था, व्यापार और वाणिज्य देखने को मिला था, उसी के बारे में बताना है कि इसके क्या कारण रहे थे। तो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट है कि रोमन साम्राज्य का उद्भव व्यापारिक मार्गों पर एकाधिकार, ठीक है। तो और सेकेंड है कि भारत के भीतर कई राज्यों का उदय हुआ था। और थर्ड है भारत में समुद्री यात्रा पर धार्मिक प्रतिबंध लगाए गए थे। तो देखो ये सेकेंड और जो थर्ड स्टेटमेंट आपको देखने को मिलेगा ये दोनों के दोनों आपको सही हैं क्योंकि इन भारत पर जो मतलब समुद्री यात्रा पर धार्मिक प्रतिबंध लगाए गए थे और ये जो भीतर के कई राज्य थे, ठीक है, भारत के भीतर तो राज्यों का उदय भी स्टार्ट हो गया था इस समय, इसीलिए ये मतलब डिक्लाइन देखने को मिला था। लेकिन रोमन साम्राज्य का उद्भव व्यापारिक मार्गों पर एकाधिकार, तो ये गलत स्टेटमेंट है क्योंकि रोमन साम्राज्य का तो इस समय जो है ये मतलब अपनी अंतिम अवस्था पे था, इसका डिक्लाइन हो गया था, पतन हो गया था, ठीक है। तो ये वाला हमारा स्टेटमेंट सही नहीं है, तो हमारा बी ऑप्शन सही हो जाता है। दो और तीन जो है मतलब भारत में ये डिक्लाइन देखने को मिला था वाणिज्य और व्यापार का, ठीक है।
तो नेक्स्ट है 78, इसमें निम्नलिखित युग्मों पर विचार करना है। तो प्रतीक दिए गए हैं और उनको आ, कौन दर्शाता है, कौन सा प्रतीक, तो उसके बारे में बताना है। तो रिक्त आसन के बारे में तो महापरिनिर्माण और स्तूप के बारे में तो बुद्ध का ध्यानस्थ होना और चक्र का बुद्ध का प्रथम उपदेश। तो थर्ड वाला स्टेटमेंट तो हमारा सही है कि बुद्ध का प्रथम उपदेश तो ये इन्होंने जो सारनाथ में दिया था, इसी को जो है चक्र प्रवर्तन कहा गया था। लेकिन ये जो स्तूप के बारे में बात करता है तो ये महानिष्क्रमण महापरिनिर्माण के संबंध में इनका मतलब इनकी मृत्यु हुई थी तभी ये स्तूप स्तूप का जो है निर्माण चालू हुआ था, ठीक है। और रिक्त आसन जो है बुद्ध का ध्यानास्थ होना का मतलब होता है। तो फर्स्ट एंड सेकेंड हमारा स्टेटमेंट गलत है, थर्ड वाला हमारा सही हो जाता है, तो सी वाला ऑप्शन हमारा सही है, ठीक है। नेक्स्ट है निम्नलिखित घटनाओं का सही कालानुक्रम व्यवस्थित कीजिए। तो पूर्व वैदिक काल और जैन उद्भव, जैन धर्म का उद्भव, स्तूप निर्माण का आरंभ और मंदिर निर्माण की शैली का उद्भव, ठीक है। तो देखो ये जो पूर्व वैदिक काल की अगर हम बात करें तो ये 1500 से आपको 1000 ईसा पूर्व देखने को मिलेगा, ठीक है, 1500 से 1000 ईसा पूर्व, ठीक है। और ये जो जैन धर्म का उद्भव आपको देखने को मिलेगा तो ये सिक्स सेंचुरी जो थी, ठीक है, सिक्स सेंचुरी ईसा पूर्व था, तो उसमें देखने को मिला था। और ये जो स्तूप निर्माण की जो बात करें तो ये तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व था, ठीक है। और जो मंदिर निर्माण की जो शैली प्रारंभ हुई थी ये भी तीसरी शताब्दी प्रारंभ हुई थी, लेकिन स्तूप निर्माण का प्रारंभ पहले हुआ था, फिर मंदिर निर्माण शैली आई थी तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में, ठीक है। तो ये हमारा सारे ऑर्डर में लगे हुए हैं। पहले आपका पूर्व वैदिक काल आया है, उसके बाद जैन धर्म का उद्भव हुआ है, ठीक है, और स्तूप निर्माण हुआ है, उसके बाद आपको मंदिर शैली देखने को मिली है। तो ये ऑप्शन हमारा सही हो जाता है, क्रम में ही लगे हुए हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 80, इसमें निम्नलिखित गद्यांशों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि यह 10वीं 11वीं शताब्दी के दौरान भारत आने वाले विदेशी यात्रियों का विवरण है, ठीक है। अरबी में लिखे गए इस ग्रंथ में धर्म और दार्शनिक त्यौहार, खगोल विज्ञान, कानून आदि संबंधी संबंध विषयों पर सामग्री है और ये प्रत्येक प्रत्येक अध्याय एक प्रश्न के साथ आरंभ होता है। इसके बाद संस्कृतीय परंपराओं पर आधारित विवरण आता है और अंत में या अन्य संस्कृतियों की तुलना में उन अन्य संस्कृतियों से तुलना के साथ उसका समापन होता है, ठीक है। तो ये किसके बारे में बताया गया है, ये जो गद्यांश दिया गया है। तो देखो ये ए ऑप्शन है रेहला, बी है किताब उल हिंद और अल तहफी तह तफहीम और जो है कशफुल मजहूब, ठीक है। तो इसका देखो बी ऑप्शन सही है, जो किताब उल हिंद है, ठीक है, जो जिसकी स्थापना जो मतलब जिसकी रचना आपको अलबरूनी ने की थी, इन्होंने ही मतलब खगोल के बारे में बताया था, कानून के भी बारे में बताया था और उसके बाद संस्कृत का भी जो इसमें उल्लेख मिला है और उसके बाद फिर उसका जो है अन्य धर्मों के साथ उसका जो है देखने को मिला है कि आ, उसका मतलब कंपटीशन करवाया कि किसमें क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है। तो उनके बारे में ये है। तो ये वाला स्टेटमेंट हमारा बी वाला सही है। और रेहला की स्थापना की मतलब रचना की बात करें तो इब्नु बतूता ने की थी और अल फहमीमी की बात करें तो अल तफहीम की बात करें तो इसकी भी अल बरूनी ने ही की थी। लेकिन इनमें जो अल तफहीम था इसमें आपको गणित और खगोल से संबंधित विभिन्न स्पेशलिस्ट विषयों का मतलब स्पेशल विशेष विषयों का जो उल्लेख किया गया है, ठीक है। कशफुल मजहूब की बात करें तो इसकी अहमद अशन अल हजबीरी ने इसकी स्थापना की थी। ये सूफी संत था लाहौर का, ठीक है। तो नेक्स्ट है हमारा एट्टी वन क्वेश्चन नंबर, इसमें भक्ति आंदोलन की निर्गुण और सगुण परंपरा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो देखो फर्स्ट स्टेटमेंट कहा गया है कि निर्गुण परंपरा में विभिन्न देवी देवताओं की उपासना का ध्यान केंद्रित किया जाता है और वहीं पर सगुण सगुण में ईश्वर के अमूर्त रूप की उपासना को ध्यान केंद्रित किया जाता है, ठीक है। और सेकेंड स्टेटमेंट है कि कबीर, जहाँ कबीर भक्ति आंदोलन के निर्गुण परंपरा से संबंधित है, वहीं गुरु नानक सगुण परंपरा से संबंधित है। तो ये गलत है, गुरु नानक भी ये निर्गुण, देखो कबीर थे, गुरु नानक थे, दादू मियाँ थे, ठीक है, ये लोग जो है आपको देखने को मिलेंगे निर्गुण परंपरा से। लेकिन जो सगुण परंपरा की विचारधारा से संबंधित थे, इसमें आपको देखने को मिलेगा जो हुआ करते थे, जैसे रामानंद थे, चैतन्य महाप्रभु थे, तो ये लोग जो है सगुण परंपरा से संबंधित थे, जो देवी देवताओं की मूर्त पूजा करते थे, ठीक है। तो और सेकेंड स्टेटमेंट भी गलत है, क्योंकि इसमें जो देखने को मिलेगा ये निर्गुण परंपरा के जो लोग होते थे वो अमूर्त रूप की उपासना करते थे ईश्वर की, ना कि जो है देवी देवताओं की। और जो ये मतलब सगुण के उपासक थे, तो ये लोग जो है जो विशिष्ट देवी देवताओं की मतलब उपासना करते थे। तो ये दोनों मतलब पलट दिए गए हैं एक दूसरे के, तो ये भी स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाता है। तो हमारा हो जाएगा डी ऑप्शन सही इसका, ठीक है, कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 82। इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि बन्नी हट्टी का युद्ध दक्कन के सुल्तानों और विजयनगर साम्राज्य के मध्य 1565 में लड़ा गया था, ठीक है। और इस युद्ध से विजयनगर राज्य का पतन हुआ था और दक्कन में बहमनी राज्य का सुदृढ़ीकरण हुआ था। तो इसमें जो कहा गया है, तो देखो ये बन्नी हट्टी का जो युद्ध था ये सही है फर्स्ट वाला स्टेटमेंट, और इसे ही राक्षसी राक्षसी तगड़ी का युद्ध भी बोलते हैं और तालीकोटा का भी युद्ध इसी को बोलते हैं, ठीक है। इसमें विजयनगर साम्राज्य जो था उसके और जो बहमनी साम्राज्य था जैसे गोला गोलकुंडा, बीजापुर, अहमदनगर और बरार, इन भी इनके बीच लड़ा गया था, जिसमें जो है बहमनी राज्य जो है जो विजयनगर का पतन हो गया था, ठीक है। तो विजयनगर का पतन हो गया था, ये तो स्टेटमेंट यहाँ तक सही है, लेकिन दक्कन में बहमनी राज्य का सुदृढ़ीकरण हुआ था, ये गलत है। ये जो विजयनगर का यहाँ पे डिक्लाइन हुआ तो इसके बाद जो है मुगल मुगलों का दक्षिण में वर्चस्व बढ़ गया था, तो उनका विस्तार हुआ था मुगलों का, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट सही हो जाता है, ए ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट है कि 83 इसमें कहा गया है यह महाराष्ट्र और गोवा के क्षेत्र की धार्मिक लोक रंगमंच शैली कलाकार मत्स्य और कूर्म बारह आदि जो सॉरी यह महाराष्ट्र और गोवा क्षेत्र के धार्मिक लोक रंगमंच शैली है, ठीक है। और कलाकार मत्स्य और कूर्म वारा आदि भगवान विष्णु के अवतार का मानकीकरण करते हैं, ठीक है। और शैली के अनुरूप श्रृंगार के अतिरिक्त कलाकार लकड़ी और कागज़ की लुगदी से निर्मित मुखौटे पहनते हैं, ठीक है। तो किस रंगमंच शैली के बारे में ऊपर बताया गया है, तो इसका फर्स्ट स्टेटमेंट है कि कृष्ण कृष्णट्टम दशावतार बी है, रासलीला सी है और यक्षगान डी ऑप्शन है। तो इसमें जो कहा गया है इसके बारे में, तो हमारा जो बी ऑप्शन ये सही हो जाता है, क्योंकि जो दशावतार रंगमंच होता है, दशावतार के बारे में ये मतलब बात करता है, ये इसमें जो है ये भगवान विष्णु की जो अवतारों के बारे में इसमें बात की जाती है, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है हमारा 84 क्वेश्चन नंबर। तो इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी विजयनगर साम्राज्य की स्थापत्य कला की विशेषताएं थी, ठीक है। तो फर्स्ट है कि गारे और जोड़ने वाली गारे और जोड़ने वाली किसी सामग्री के उपयोग के बिना कृषि पृष्ठ प्रदेशों और वनों की किलेबंदी, ठीक है। और सेकेंड है रथ मार्गों की उपस्थिति जो मंदिर गोपुरम में से एक सीधी रेखा में विस्तारित होते थे, ठीक है। थर्ड है कि महानवी महानवी डिब्बा जैसे प्रभावशाली मंचों की उपस्थिति होती थी, तो मतलब उपस्थिति होती थी। तो कौन सा स्टेटमेंट इनके बारे में सही है? तो देखो ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट सही हैं। इसमें जो है थर्ड जो में कहा गया है कि जो ये महानवी और एक हुआ करती थी महानवी और एक हुआ करता था जो सभा मंडल, ठीक है, सभा मंडल और महानवी हुआ करता था। तो ये दो भागों में डिवाइड था। तो जो राजा का महल होता था इसी को बोला जाता था, ठीक है। राजा के महल को दो भागों में डिवाइड किया गया था, जिसे एक भा, भाग को जो है महानवी डिब्बा कहा जाता था और दूसरे को जो है सभा मंडल कहा जाता था, ठीक है। तो ये वाला स्टेटमेंट सही है। और रथ मार्गों में जो मंदिर होते थे उसे गोपुरम की एक सीधी रेखा में विस्तारित किया जाता था। और ये जो देखने को मिलेगी गारे और जोड़ने वाली सामग्री का उपयोग बिना कृषि प्रदेश वाले वनों की किलेबंदी की जाती थी। तो तीनों स्टेटमेंट सही है, डी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाता है, एक दो तीन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 85, इसमें कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट है कि मुगल अर्थव्यवस्था बृहद रूप से कृषि से होने वाले आय पर निर्भर थी, ठीक है। और सेकेंड है कि मुगल राज्य के किसानों ने कृषि के साथ साथ जजमानी प्रणाली को भी अपनाया था। तो इसमें जो बताया गया है मुगलों के बारे में, तो फर्स्ट वाला जो स्टेटमेंट में कहा गया है कि कृषि पर आधारित थी, तो ये हमारा स्टेटमेंट तो हमारा सही हो जाता है, क्योंकि जो इनकी व्यवस्था थी कृषि पर आधारित थी, क्योंकि इनकी मूल इकाई ग्राम की हुआ करती थी और ग्रामीण जो है मूल रूप से जो कृषि जो कृषि हुआ करती थी उसी से इनको टैक्स मिलता था, ठीक है। तो उसी के आधार पर इनका मतलब मतलब आधार था ये, ठीक है, रेवेन्यू कलेक्ट करने का। और सेकेंड वाला जो स्टेटमेंट है उनमें कहा गया कि किसानों ने कृषि के साथ साथ जजमानी व्यवस्था को अपनाया था मुगलों ने, ठीक है। तो ये भी स्टेटमेंट हमारा सही है, क्योंकि जो इसमें होते थे पहले तो ये मतलब जो सेवाएं प्रदान करते थे, जैसे बढ़ई हो गया, काश्तकार हो गया, और मतलब जितने भी ये कारीगर होते थे ये लोग मतलब सेवाएं प्रदान करते थे, तो उन्हें नगद या वस्तु के रूप में भुगतान मिलता था। उसके बाद इनको जो है जजमानी व्यवस्था के अंतर्गत ला दिया गया था। तो हमारे दोनों स्टेटमेंट सही है, सी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। नेक्स्ट चलते हैं कि 86 क्वेश्चन नंबर, इसमें कहा गया है कि संगम ग्रंथों के संदर्भ में वीरकल शब्द संदर्भित करता है, तो कवियों की सभाओं या परंपराओं के लिए भी है कि आजीवक आजीविका के महत्वपूर्ण स्रोत के रूप में युद्ध लूट, ठीक है। और सी है कि वीर योद्धाओं के सम्मान में खड़े किए गए प्रस्तर थे, और डी है कि धन व्या, धनी व्यापारी और साहित्य के शाही संरक्षक थे। तो हमारा सी ऑप्शन सही है। जो ये वीर योद्धा वीर योद्धाओं के सम्मान में खड़े किए गए जो प्रस्तर होते थे उन्हीं को जो है वीरकल कहा जाता था, क्योंकि ये क्या होते थे कि जो गाय के झुंड होते थे या अन्य वस्तुओं के लिए लड़ते हुए जो मृत्यु जिनको जो मृत्यु को प्राप्त होते थे, ठीक है, उन्हीं के लिए ये प्रस्तर खड़े किए जाते थे, उन्हीं को जो है वीरकल कहा जाता था, ठीक है। नेक्स्ट है कि 87 कहा गया है कि ये आंध्र प्रदेश की छाया कठपुतली रंगमंच परंपरा और कठपुत कठपुतलियों दोनों ओर से मतलब यह आंध्र प्रदेश राज्य की छाया कठपुतली रंगमंच परंपरा है, ठीक है। और कठपुतलियों में दोनों ओर से रंगी होती थी, ठीक है, और पर्दे पर रंगीन छाया बन, बनती थी। और कठपुतली नृत्य नृत्यों के जो विषय होते थे वो रामायण, महाभारत, पुराण के लिए के लिए होते थे, मतलब रामायण महाभारत के और पुराणों के विषय लिए जाते थे इसमें, ठीक है। तो किस कठपुतली का वर्णन किया गया है? तो फर्स्ट है कि रावण छाया, फिर है बी वाला है हमारा कि तोलू बोम्मा लट्टा, और ये सी वाला ऑप्शन है कि गोम्बेटा और यमपुरी है, ठीक है। तो हमारा जो है बी ऑप्शन सही है, जो टोलू बोम टोलू बोम्मा लट्टा है, ठीक है, ये आपको देखने को मिलेगी, ये आंध्र प्रदेश की शैली है। तो इसी के बारे में मतलब आंध्र प्रदेश की शैली है, इसी के बारे में कहा गया है कि इसमें जो रंगी होती थी ये दोनों ओर से दोनों ओर से रंगी होती थी और इसकी रंगीन छाया जो है बनती थी। तो ये हमारा सही हो जाता है स्टेटमेंट। रावण छाया देखने को मिलेगी, ये आपको उड़ीसा में एक कठपुतली देखने को मिलती है। और तोगलो गोएटू तोगलू गोम्बे एट्टा जो थी, ठीक है, ये आपको कर्नाटक में देखने को मिलेगी। यमपुरी थी, ये बिहार की थी, ठीक है। तो हमारा स्टेटमेंट सही हो जाता है उसमें बी वाला, ठीक है। नेक्स्ट है कि 88 क्वेश्चन नंबर इसमें कहा गया है कि कुतुब मीनार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि यह सूफी संत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की मृत्यु की स्मृति में बनाया गया था, ठीक है। सेकेंड है कि यह मुख्य रूप से लाल बलुआ पत्थर और संगमरमर से निर्मित था। तो सेकेंड स्टेटमेंट तो हमारा सही है, लाल पत्थर और बलुआ पत्थर से ये निर्मित था, ठीक है। लेकिन जो ये कहा गया है कि इसमें कुतुबुद्दीन कुतुब मतलब ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की मृत्यु में की स्मृति में, तो ये गलत स्टेटमेंट है, ये इनकी स्मृति में नहीं बनाया गया था। ये जो कुतुब मीनार था इनके मतलब नाम पर रखा गया था, कुतुब मीनार का नाम इन्हीं के नाम पर रखा गया था, ठीक है। और ये तिहत्तर मीटर ऊंची पाँच मंजिला मीनार इस समय देखने को मिलती है, ठीक है। इसे जो है कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी और इल्तुतमिश ने इसको बनवाया था, उसके बाद इसका रिनोवेशन करवाया था फिरोज तुगलक ने, ठीक है। और पांचवी मंजिल का भी उन्हीं ने निर्माण करवाया था। तो ये हमारा स्टेटमेंट सही हो जाता है सेकेंड वाला केवल, तो बी ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर एटी नाइन। इसमें कहा गया कि महायान बौद्ध धर्म की शिक्षाओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर सही कथन कौन सा है? तो महायान बौद्ध धर्म के सिद्धांत प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय में पढ़ाए जाते थे। सेकेंड है कनिष्क महायान बौद्ध धर्म का महान संरक्षक था। और थर्ड है कि महान वस्तु महावस्तु ग्रंथ ने महायान बौद्ध धर्म की शिक्षाओं का उपदेश दिया है। तो जो इसमें कहा गया है तो ये हमारे तीनों के तीनों जो स्टेटमेंट हैं ये सही हैं, क्योंकि जो है जो ये कनिष्क था ये महायान बौद्ध धर्म का महान संरक्षक हुआ करता था और नालंदा विश्वविद्यालय में इसके सिद्धांतों को पढ़ाया जाता था। और ये जो शिक्षाएं थी महायान की, ठीक है, तो ये धर्म शिक्षाओं का उपदेश इसमें हुआ करता था जो महावस्तु ग्रंथ था, ठीक है। और नालंदा विश्वविद्यालय जो है ये बिहार में देखने को मिलता है। तो तीनों स्टेटमेंट सही है, डी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाता है, एक दो तीन। नेक्स्ट है कि मध्यकालीन भारत के संदर्भ में कॉर्निश, चहरस्तलीन और जमीन बोझ थे, किससे संबंधित थे? तो अभिवादन की शैली से या शैक्षिक संस्थानों के प्रकार थे, वास्तुकला अल्पी कल्पनाएं थी या दास प्रथा के रूप में था। तो देखो ये ए ऑप्शन सही है, जो ये अभिवादन की शैली हुआ करती थी मुगल काल में, ठीक है, उन्हीं के बारे में बात करता है। मुगल ये मध्यकालीन भारत जो मुगल दिल्ली सल्तनत कालीन से चली आ रही थी, ठीक है, तो उसी के बारे में बात करता है। तो ये कॉर्निश जो होती थी ये एक औपचारिक अभिवादन होता था, और ये जो चाहला चाहरस तीन होती थी, थी इसके बारे में तो ये हमारा ये नमस्कार करने की विधि होती थी, ठीक है, तो ए ऑप्शन सही हो जाता है। नेक्स्ट है नाइन्टी वन क्वेश्चन नंबर, इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से किन शासकों को विचित विच विचित्र और चित्रकारपुरी और चैत्यकारी की उपाधि मिली थी। तो चालुक्य वंश के मगलेश को या फिर विजयनगर साम्राज्य के कृष्ण राय को या पल्लव वंश के महेंद्र वर्मन को और कुषाण शासक कनिष्क को। तो ये देखो ये पल्लव वंश के जो महेंद्र वर्मन थे, ठीक है, तो इन्हीं के बारे में बात की जा रही है, ठीक है। तो हमारा जो सी ऑप्शन सही हो जाता है। इन्होंने क्या किया था कि एक मतलब शैली का ही मतलब एक विशेष शैली का ही निर्माण किया था जिसका नाम था महेंद्र शैली, ठीक है, इन्हीं का विकास किया था इन्होंने अपने शासनकाल में लगभग 600 ईस्वी से 630 ईस्वी तक इन्होंने शासन किया था। उसी के समय ये महेंद्र शैली का विकास किया था, इसीलिए इनको चैत्रकारी, चित्रकार पुरली और विचित्र चित्र के रूप में इनको उपाधि इन्होंने हासिल की थी, ठीक है। नेक्स्ट है कि 92 इसमें कहा गया है कि प्राग ऐतिहासिक चित्रकारी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि प्राग ऐतिहासिक चित्रकारी केवल उत्तरी भारत में संकेंद्रित है, और सेकंड है भीमबेटका में पाए गए चित्रों के विषय में उस काल के दैनिक जीवन की लोक लौकिक घटनाएं पवित्र लौकिक घटनाएं और पवित्र चित्र शामिल हैं। और थर्ड है कि लखुड़ियार चित्रकारी बिहार में प्रसिद्ध प्रागैतिहासिक चित्रकारी है। तो जो ये लखुड़ियार के बारे में बताया गया थर्ड स्टेटमेंट में ये गलत है, ये बिहार में नहीं, ये आपको उत्तराखंड में देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है। और जो सेकंड में कहा गया ये सही है, जो भीमबेटका में चित्र पाए गए हैं उनके विषयों के काल के मतलब जो उनके विषय होते थे वो उस काल के दैनिक जीवन की लौकिक घटनाओं की पवित्र चित्र शामिल होते थे, जैसे शिकार करना या मतलब नृत्य करना या मतलब ऐसे ही मतलब चीज़ों को मतलब वो लोग जो दैनिक जीवन की क्रियाएं होती थी उन्हीं के बारे में ये अपने चित्र बनाया करते थे, ठीक है। और ये जो भीमबेटका है ये एमपी के रायसेन ज़िले में स्थित हैं, ठीक है। और ये सेकंड जो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट है ये भी गलत है, क्योंकि ये उत्तरी भारत में केवल नहीं, ये उत्तर भारत और दक्षिण भारत और पूर्वी भारत में देखने को मिलते हैं, क्योंकि उत्तर भारत में तो ये उत्तर प्रदेश में है, आंध्र मध्य प्रदेश में, दक्षिण भारत में कर्नाटक, मध्य प्रदेश में और पूर्वी भारत में भी देखने को मिलते हैं। तो हमारा जो स्टेटमेंट है दो सही हो गया, सी ऑप्शन केवल, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है नाइन्टी थ्री क्वेश्चन नंबर, इसमें कहा गया कि मुगल काल के दौरान प्रचलित पदों के बारे में विचार करना है। तो पद दिए गए हैं, उनका कर्तव्य क्या था तो ये बताना है। तो आमिल है वह व्यक्ति होता था जो कानून व्यवस्था की देखभाल करता था, ठीक है। मुकद्दम ये स्थानीय ग्राम प्रधान होता था, सिकदार होता था, भू राजस्व संग्रहण की देखभाल करता था, और जो बरीद होता था ये खुफिया अधिकारी था। तो कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही नहीं है सुमेलित, ये बताना है।
तो देखो इसमें जो आमिल हुआ करता था तो आमिल को जो है भू राजस्व एकत्रित करने के लिए संग्रह का जो अधिकारी होता था ये, ठीक है। और जो ये सिकदार हुआ करता था, ठीक है, सिकदार हुआ करता था, ये एक मतलब कानूनी जो कानून और व्यवस्था की देखभाल करता था। तो ये दोनों गलत स्टेटमेंट हैं और गलत ही हमारा यहाँ पूछा गया है, ठीक है। लेकिन मुकद्दम जो होता था वो ग्राम प्रधान हुआ करता था, स्थानीय ग्राम प्रधान, और बरीद खुफिया अधिकारी होते थे। तो हमारा जो स्टेटमेंट है एक और तीन जो है वो हमारा सही हो जाता है इसमें, ठीक है, क्योंकि गलत पूछा गया है तो गलत ये दोनों ही हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फोर। इसमें हर्षवर्धन का शासनकाल जो था छः सौ छः से छः सौ सैंतालीस ईस्वी तक के संबंध में विचार करना है। तो फर्स्ट है कि इलाहाबाद स्तंभ लेख में हर्ष के शासनकाल के इतिहास को पुनर्संचित पुनर्संरक्षित किया जाता है, किया जा सकता है। और सेकेंड है कि चीनी तीर्थयात्री ह्वेन सांग हर्षवर्धन के शासनकाल के दौरान भारत आया था। तो सेकेंड स्टेटमेंट हमारा सही है, जो चीनी यात्री था इसने जो है ह्वेन सांग के शासनकाल में भारत आया था और इसने अपनी एक रचना भी लिखी थी हुई क्यू, ठीक है, हुई सी सी क्यू सी क्यू इसने इस, इसकी रचना भी थी, उसके बारे में बताया गया है सब, इसका यात्रा वृत्तांत है। और ये हर्षकान के हर्षवर्धन के काल में आया था, नालंदा में इसने पढ़ा था और पढ़ाया भी था, ठीक है। अध्ययन और मतलब शिक्षा ग्रहण की थी और आ, मतलब शिक्षा को प्रचार प्रसार भी किया था, बौद्ध शिक्षा लेने के लिए ये आया था यहाँ पे, ठीक है। और ये जो इलाहाबाद स्तंभ लेख के बारे में ये गलत स्टेटमेंट है, ये जो बाण भट्ट की आपको रचना थी हर्षचरित, उससे इसको जो है पुनर्संरचित किया जा सकता है। लेकिन जो इलाहाबाद स्तंभ लेख है इसमें जो है समुद्रगुप्त हुआ करता था, ठीक है, समुद्रगुप्त के बारे में ये बात करता था। तो हमारा जो स्टेटमेंट सही हो जाता है ए ऑप्शन, मतलब बी ऑप्शन। तो हमारा केवल सेकेंड स्टेटमेंट सही है, तो हमारा बी ऑप्शन सही हो जाता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है हमारा 95 क्वेश्चन नंबर। इसमें आईने अकबरी आईने ए दहसाला की प्रणाली के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि यह प्रणाली भूमि से संबंधित सुधारों के भाग के रूप में शेरशाह सूरी द्वारा आरंभ की गई थी, ठीक है। सेकेंड है, इस प्रणाली में भूमि की वर्तमान उत्पादकता के आधार पर केवल स्थायी जो फसल की दर निर्धारित की जाती थी। तो ये सेकेंड वाला स्टेटमेंट हमारा गलत है और देखो इसमें गलत ही स्टेटमेंट पूछा गया है, ठीक है। तो कौन से गलत हैं ये बताना है। तो देखो आईने दहसाला के संबंध में ये गलत था क्योंकि इसमें जो होता क्या था कि जो ये दहसाला की जो होती थी तो इसमें दहसाला मतलब दस वर्षों की जो फसल होती थी उसकी औसत की गणना की जाती थी, उसी के आधार पर वन थर्ड जो है इसका जो फसल का वन थर्ड जो उपज का है वो लिया जाता था, ठीक है, नगद के रूप में। तो और इस जो दहसाला की जो मतलब रूपरेखा तो जो थी इसको जो है बनाया था टोडरमल में, ठीक है। तो और इसे जब्ती प्रणाली जो ठीक है, तो इसके आधार पर टोडरमल ने इसकी स्थापना की थी, ठीक है। उसके साथ साथ ये जो प्रणाली थी इसे जो है शेरशाह सूरी द्वारा आरंभ नहीं किया गया था, ये अकबर द्वारा स्टार्ट किया गया था पंद्रह सौ पचास में, ठीक है, पंद्रह सौ अस्सी में, ठीक है, पंद्रह सौ अस्सी में, सॉरी पंद्रह सौ अस्सी में इसे स्टार्ट किया गया था। तो ये अकबर द्वारा स्टार्ट किया गया था। इसके साथ साथ एक जब्ती प्रणाली थी जो भूमि नापने की, ठीक है, इसको भी जो है अकबर के शासनकाल में ही चालू किया गया था। तो हमारा जो है ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट गलत हो जाते हैं, तो हमारा सही हो जाता है डी ऑप्शन।
चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 96। इसमें चोल काल के दौरान बस्तियों के प्रकार के संबंध में बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट हमारा सही है। तो इसमें कौन सा सुमेलित है, तो बस्तियों के प्रकार हैं और निवास दिए गए हैं। तो उर, उर मतलब किसान जातियाँ होती थी, ठीक है। सभा जो है ब्राह्मण होते थे और जो नगरम हुआ करता था व्यापारिक, व्यापारी वणिक हुआ करता था। तो देखो ये तीनों जो स्टेटमेंट दिए गए हैं इन लोगों के बारे में, तो ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं, क्योंकि जो उर होते थे वो किसान जातियों के निवास स्थान हुआ करते थे, ठीक है। और जो बस्तियाँ होती थी और जो ये सभा होती थी ये ब्राह्मणों की होती थी, नगरम जो होती थे ये व्यापारी और वणिक जो होते थे उनकी होती थी, ठीक है। तो डी ऑप्शन ये हमारा सही हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है निम्नलिखित प्रसिद्ध व्यक्तियों और उनके संबंध साम्राज्यों पर विचार डालिए। तो फर्स्ट है कि व्यक्ति दिए गए हैं और संरक्षित किसके द्वारा उन्हें किया गया था, इसके बारे में बात करना है। तो चाटू विट्ठलनाथ, तो ये पाल वंश, राजशेखर प्रतिहार और स्वयंभू राष्ट्रकूट, तो कौन से सुमेलित नहीं है ये बताने हैं इसमें, ठीक है। तो स्वयंभू तो राष्ट्रकूट से संबंधित थे, ठीक है, और राजशेखर प्रतिहार जो राजवंश थे मतलब उनमें इनको संरक्षण प्राप्त था, लेकिन चाटू विट्ठल जो थे इनको पाल वंश में इनको संरक्षण प्राप्त नहीं था। इनको आपको जो कृष्ण देवराय थे विजयनगर साम्राज्य के, ठीक है, उन्होंने इनको संरक्षण दिया था। तो हमारा ए वाला स्टेटमेंट सही हो जाता है, यही मतलब सुमेलित नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है कि कलिंग युद्ध के बाद राजा अशोक के द्वारा निम्नलिखित में से कौन से सुधार किए गए थे? तो विदेशी क्षेत्रों में लोगों के कल्याण हेतु उपाय और बलि के लिए पशु के वध पर प्रतिबंध, और विजय, थर्ड है कि विजय और आक्रमण की नीति का परित्याग। तो ये तीनों स्टेटमेंट सही हैं, क्योंकि इन्होंने जो है कलिंग युद्ध के बाद इनका जो हृदय था द्रवित हो गया था, तो इन्होंने धम्म नीति को अपना लिया था और जो है धार्मिक चीज़ों पर ये ज़्यादा जोर देने लगे थे, ठीक है। तो ये इतने मतलब इनके बदलाव हुए थे। तो तीनों स्टेटमेंट सही है, डी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है हमारा 99 क्वेश्चन नंबर। इसमें कहा गया है कि लुम्बनी स्तंभ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो इसे फिरोज शाह तुगलक द्वारा दिल्ली स्थानांतरित करवाया गया था, और बी ऑप्शन है कि संस्कृत में लिखित अभिलेख वाला एकमात्र स्तंभ है, और सी है कि यह बुद्ध की लुम्बनी यात्रा की स्मृति में अशोक द्वारा उत्कीर्ण करवाया गया था। ए, बी और सी इनमें से कोई भी सही नहीं है, डी ऑप्शन। तो हमारा सी स्टेटमेंट सही है, क्योंकि जो ये बुद्ध की लुम्बनी यात्रा थी, ठीक है, उसी की स्मृति में अशोक द्वारा ये वर्ण उत्कीर्ण करवाया गया था शिलालेख, ठीक है, लुम्बनी शिलालेख। तो ये हमारा सी ऑप्शन सही हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा कि हंड्रेड क्वेश्चन नंबर, इसमें कहा गया कि हिंद यूनानियों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। तो फर्स्ट है कि भारत में सर्वप्रथम आहत यानी पंचमार्क के सिक्के हिंद यूनानियों द्वारा जारी किए गए थे, ठीक है, और इन्होंने पश्चिमी भारत के एक बड़े भाग बड़े भाग पर कब्जा कर लिया था। और सी ऑप्शन है कि वे भारत में एक संगठित शासन स्थापित करने में विफल रहे थे, और डी है उन्होंने उत्तर पश्चिम भारत में हेलेनिस्टिक यानी ग्रीक सभ्यता संबंधी कला की विशेषताओं का प्रचलन आरंभ किया था। तो देखो ये भी हमारा स्टेटमेंट सही है क्योंकि ये इसे जो है आपको देखने को मिलेगा, इन्होंने ग्रीक जो शैली का प्रयोग किया था, जो है जो गंधार शैली के नाम से जानी जाती थी। और बी सी भी सही है स्टेटमेंट क्योंकि इनका जो है संगठित शासन व्यवस्था नहीं थी, मतलब विफल रहे थे, ये असंगठित हो रहे थे, मतलब बिखरे हुए क्षेत्रों में इन्होंने शासन किया था। और बी भी सही है क्योंकि ये उत्तर पश्चिमी भारत के एक बड़े भाग पर कब्जा कर लिया था इन्होंने, ठीक है। लेकिन ये फर्स्ट वाला स्टेटमेंट इसके संबंध में गलत है, तो यही गलत पूछा गया है, तो ये गलत है हिंद यूनानियों के बारे में, क्योंकि जो ये सिक्के थे इनका मतलब इन्होंने सबसे ज़्यादा मात्रा में इन्होंने प्रयोग नहीं किया था, ठीक है। तो ये हमारा स्टेटमेंट गलत हो जाता है। तो हमारे जो है यहाँ हंड्रेड क्वेश्चन पूरे हो गए, ठीक है। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आ रहे हैं तो इसको लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें, ठीक है। अगर लाइक आप लोग नहीं करते हैं ना तो मतलब शेयर लाइक नहीं मिलता है, तो थोड़ा सा डिमो डिमोटिवेशन मिलता है, क्योंकि लेक्चर बनाने में टाइम तो लगता ही, आप भी जानते होंगे।